ब्रिटिश राज के दौरान 1930 के दशक में गांव का निवासी अनलीसन ईसा जाति के मुद्दों के कारण अपने गांव में सम्मान प्राप्त करना चाहता है और ब्रिटिश भारतीय सेना में शामिल होना चाहता है। इसका विरोध करते हुए उसके बड़े भाई सेंगानन या सेंगोलन, जो ब्रिटिश के खिलाफ क्रांति की अगुवाई कर रहे हैं, होते हैं। ईसा एक डॉक्टर वेलमाथी से मिलता है, जो राजा की भतीजी है और उससे प्यार करता है। हालांकि उसे पता चलता है कि वह किसी और से प्यार करती है और कोई विकल्प नहीं रहता है, इसलिए उसे उसके बारे में भूल जाता है। वह जल्द ही सेना में शामिल होता है और ब्रिटिश सैनिकों के नाम को उच्चारित करने में असमर्थ होने के कारण मिलर के नाम से श्रीकृत किया जाता है, लेकिन वह खुद को Captain Miller के रूप में ब्रांड करता है। उनके बहुत से मिशनों में से एक में ईसा उनके सेना के दोस्त रफीक और सेमबट्टा या स्टीफन को उनके जनरल बुलर द्वारा सार्वजनिक सभा में निर्दोष और सुरक्षित स्वतंत्रता सेनानियों को गोली मारने के लिए मजबूर किया जाता है। सेनानियों के शवों को निपटा रहे समय स्टीफन अपराध के अनुभव से आत्महत्या कर लेता है, जिससे ईसा को बुलर की हत्या करनी पड़ती है। इसके बाद वह भी आत्महत्या करने की कोशिश करता है, लेकिन रफीक उसे रोकता है और उसे सेना छोड़कर अपने गांव लौटने की सलाह देता है। ईसा अपने गांव लौटता है और जानता है कि उसका भाई भी साथ ही स्वतंत्रता सेनानियों के साथ उसी सभा में मारा गया था जिसमें वह शामिल था। गांव वालों ने उसे धिक्कारते हैं और उसे गांव से बाहर निकाल दिया। एक क्रांतिकारियों के समूह और ब्रिटिश विरोधी व्यक्तियों के बीच एक झगड़े के दौरान ईसा क्रांतिकारियों की मदद करता है और ब्रिटिशों को मार देता है और उनके समूह में शामिल हो जाता है। ईसा और समूह ब्रिटिशों के खिलाफ एक और हमला करने में सफल होते हैं, लेकिन उसे इस प्रक्रिया में गोली लग जाती है। वह फिर से वेलमाथी के साथ मिलता है, जो उसका इलाज करती है, और जानता है कि उसका पति भी सभा में मर गया था। वह ईसा से कहती है कि अपने पति की मौत का प्रतिशोध लेने के लिए ब्रिटिश गवर्नर के पुत्र राइली को मार डालें। उन्हीं बीच ब्रिटिश सरकार को राजा राजाधिपति से एक मूल्यवान रत्न के बारे में पता चलता है, जो 600 साल पुराना है और कनगसबाई राजाधिपति के मंत्री की छिपी मदद से इसे जानते हैं, जो मंदिर के देवता शिव के नीचे रत्न का स्थान बता देता है। हालांकि राजाधिपति रत्न को खुद के लिए चाहते हैं और ईसा से इसे पुनः प्राप्त करने के लिए कुछ भी नहीं बताते हुए उसे इस पूरे कार्यक्रम का पालन करने के लिए अपने पुत्र जयवर्धन से भी कहते हैं और उसे और उसके क्रांतिकारी समूह को सफलतापूर्वक प्राप्त करने के बाद उन्हें मार डालने के लिए कहते हैं।
ईसा सफलतापूर्वक इसे ब्रिटिश से प्राप्त कर लेता है और राइली को मार डालता है, जो रत्न चोरी करने में शामिल था और जिम्मेदार था, जो ईसा की सेना में उसके समय की एक वारदात में शामिल था। हालांकि ईसा रत्न को लेता है और सीलोन के लिए भाग जाता है, क्योंकि उसे राजाधिपति की योजना का एहसास होता है। ब्रिटिश सैनिक उसकी कॉफी के स्थान को पता करने के लिए कुछ गांव वालों को पीड़ित करते हैं, एंड्रू वैंडी के आदेशों में। अगले सुबह वह रत्न के साथ गांव लौटता है और गांव वालों को पीड़ित कर रहे ब्रिटिश सैनिकों को हमला करता है और मार डालता है, जबकि वैंडी और उसके लोगों को भागते हैं। भारतीय सैनिक ईसा के सामने सब कुछ छोड़ देते हैं और उसे सरेंडर करते हैं। वे कहते हैं कि वैंडी वीरवानल्लूर से 700 सैनिकों के साथ लौटेंगे। वेलमाथी और अन्य गांव वाले गांववासियों की सुरक्षा करते हैं और राजाधिपति को मार डालते हैं, जबकि ईसा जयवर्धन को मार डालता है। गांववासियों को अंदर देवालय में जाने की अनुमति मिलती है, क्योंकि राजाधिपति के परिवार द्वारा उन्हें 600 सालों तक प्रतिबंधित किया गया था। ईसा और क्रांतिकारियों का सेना पर हमला करता है और बाद में रफीक और सेंगोलन की सहायता मिलती है, जो वास्तव में अब भी जिंदा हैं और अंडमान में एक और क्रांतिकारी समूह का हिस्सा है। ईसा और क्रांतिकारियों रफीक और सेंगोलन के साथ ब्रिटिश सेना को हराते हैं और गांव की रक्षा करते हैं। रत्न फिर से मंदिर में स्थापित किया जाता है और ब्रिटिश साम्राज्य ईसा, रफीक, सेंगोलन और अन्य क्रांतिकारियों पर भारी मुआवजा जारी करता है। अनुसंधान में राजाधिपति की बेटी राजकुमारी शाकुंतला चालाक कणगसबाई की सहायता से अपने पिता और भाई की मौत के वेलमाथी के शामिल होने का पता लगता है। वह उसे ईसा, रफीक, सेंगोलन और अन्य क्रांतिकारियों पर प्रतिशोध लेने के लिए निकलती है।